नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल UndefeatedFantasycricket में आपका स्वागत है। दोस्तों, हम लोग बात करने वाले हैं ये मैच के बारे में, women super smash T20 match के बारे में। वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक चीज़ बता दूं आपको कि इस वीडियो में आपके लिए मैंने गिव अवे रखा है, ठीक है, जिसमें आपको पार्टिसिपेट करना है और पैसा आप विन कर सकते हो, ठीक है। कैसे विन करना है, वीडियो को आपको पूरे देखते चलना है। वीडियो के बीच में मैं कभी भी आपको गिव अवे वाला क्वेश्चन बता दूंगा, ठीक है। तो चलो पहले डिस्कस कर लेते हैं ये दोनों टीम के बारे में। फर्स्टली मैं आपको बताता चलूँगा कि वीडियो के अगर देखो कहीं भी अगर आप वीडियो मिस कर रहे होगे ना तो फिर आपका ही नुकसान होने वाला है, because मैं यहाँ से आपके दोनों टीमों के हर प्लेयर का स्टैट्स दिखाने वाला हूँ, कौन से प्लेयर को कब क्या लेना है, कब ट्राई करना है, कब नहीं ट्राई करना है, वो डिस्कस करेंगे। प्लस आपको कितना इन्वेस्टमेंट करना है, ठीक है, वो डिस्कस कर लेंगे हम लोग। और आपको जो कौन से मेंबर वाले कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है ना, वो भी हम लोग डिस्कस करते हुए चलने वाले हैं। पूरे वीडियो को देखोगे तब तो समझोगे, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि एक भी चीज़ आपको मिस नहीं करना है, एंड तक देखना है दोस्तों। उसके बाद मैं बात करूँ तो कुछ देर में आपको dream11 super smash T20 जो कि मेंस का है, ये भी मैं वीडियो अपलोड करके आपको देने वाला हूँ, तो ये भी थोड़ा सा देख लेना। उसके बाद बड़ौदा टी ट्वेंटी चैलेंज है, कल से मैं आज से ही लीग शायद स्टार्ट हुआ है और मैं आपको कल से शायद प्रयास करूँगा कि इसका भी मैं वीडियो कवर करके दूँ ये दोनों टीम का, ठीक है। उसके बाद फिर वुमेन सुपर स्मैश वगैरह मैच चलने वाला है। तो चलो जल्दी से हम लोग डिस्कस कर लेते हैं इस मैच के बारे में और फिर उसके बाद आकर के हम लोग ड्रीम का टीम क्रिएट करेंगे। दोस्तों वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक चीज़ बता दूं आपको दोस्तों कि हम लोग इस वीडियो में क्या-क्या कवर करने वाले हैं। फर्स्टली मैं टीम न्यूज़ दूंगा जो कि दोनों टीमों का स्क्वाड डिक्लेयर कर दिया गया है, कौन से प्लेयर खेलने वाले हैं कौन से प्लेयर नहीं, ये मैं सारा कुछ आपको डिटेल से बता दूंगा। प्लस प्लेइंग इलेवन बताने वाला हूँ, इलेवन प्लेयर का स्क्वाड विथ बैटिंग ऑर्डर के साथ, ठीक है। टीम कंपेरिजन देने वाला हूँ कि कौन सी टीम स्ट्रांग है कौन सी टीम वीक है, best performing bowler and batsman बताने वाला हूँ, बेस्ट कैप्टन वाइस कैप्टन, और लास्ट में हम लोग डिस्कस करेंगे dream11 की टीम जो कि मैं आपको स्टार्टिंग में ही बता दिया था। अपकमिंग वीडियो हमारी कौन सी आ रही है वो बताने की ज़रूरत नहीं है मुझे, मैंने आपको बता रखा है, अभी जस्ट बताया है dream11 पे। telegram पे आपको कैसे जुड़ना है जो कि सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है आपके लिए मेरे लिए, because देखो इस वीडियो के ठीक नीचे डिस्क्रिप्शन में मैंने telegram का लिंक पिनअप कर रखा है, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा आपको नहीं लगने वाला है दोस्तों, बिल्कुल जाकर के आपको जुड़ जाना है हमारे telegram चैनल से, ठीक है। फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा आपका नहीं लगेगा, सर्च करके बिल्कुल भी नहीं जुड़ना है क्योंकि बहुत सारे फेक चैनल बने हुए हैं दोस्तों, ठीक है। तो चलो जो इस मैच के बारे में हम लोग डिस्कस करने वाले हैं उसके बारे में बात कर लेते हैं। Canterbury Magician Women के बीच में जो मैच खेला जाना है, इस टीम के कैप्टन आपको फ्रांसिया मैके दिखने वाली हैं और ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए नजर आने वाले हैं। गौर से देख लो, ये सारे प्लेयर ही खेलते हुए नजर आएंगे, दूसरा कोई प्लेयर आपको खेलता हुआ नजर नहीं आने वाला है दोस्तों। तो थोड़ा सा इन सब प्लेयर पे फोकस करके चलना। तो यहाँ से अगर हम लोग देखते हैं इनके हर प्लेयर का स्टैट्स देखते हैं। उससे पहले वीडियो को आगे बढ़ाने से पहले मैं एक चीज़ बताना चाहता हूँ कि अगर आपको हमारी वीडियो पसंद आ रही है और अभी तक आपने वीडियो को लाइक नहीं किया है तो जल्दी से एक लाइक कर दो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके मेरे YouTube channel से जुड़ जाओ। telegram से तो आपको जुड़ना ही है और गिव अवे मैं कभी भी बताने वाला हूँ दोस्तों, तो देखते चलना वीडियो को। चलो ईमा केन्स के बारे में बात करूँ तो ये आपको स्क्वाड में नहीं है, खेलती हुई नहीं दिखने वाली है। नेटालिया कॉक्स <clears throat> इनका देखोगे तो वनडे में ये स्टेटस रहने वाला है, टी ट्वेंटी में देखोगे यहाँ तो तिरसठ, सात रन, जीरो रन, ग्यारह रन, सैंतीस रन, दो रन, दो मैच फ्लॉप, एक मैच फ्लॉप, फिर यहाँ सैंतीस रन, सात रन, तो यहाँ लगातार तीन मैच में इनका फ्लॉप था, ठीक है। यहाँ तीन मैच में फ्लॉप थी, फिर यहाँ तिरसठ रन स्कोर कर रही थी, यहाँ सात सैंतीस रन, यहाँ दो रन। कुछ खास मुझे लगती नहीं है। ग्रैंडली भी रोटेट करोगे तो आपके लिए बेटर चॉइस रहने वाली है। हाईली मैं बोलूँगा नहीं अपने स्मॉल लीग के लिए, टीम के लिए। ग्रैंडली में आपकी अच्छी पिक रहने वाली है। अगर साठ पैंसठ रन के काम कर देती हैं तो आपके लिए अच्छी खासी स्कोर करती हुई दिख जाएंगी। यहाँ से देख लो एमी सदरवेट इस टीम की कैप्टन रहने वाली हैं, ठीक है। अगर देखोगे आ, इनके टीम से तो टी ट्वेंटी, ये वनडे का स्टैट लिख, लिख रखा है मैंने ऊपर, और यहाँ देख लो हम लोग टी ट्वेंटी का स्टैट देख लेते हैं। इसमें देखोगे तो नौ रन एक विकेट, तीन ओवर की कंप्लीट बॉलिंग, कंप्लीट नहीं तीन ओवर की बॉलिंग प्लस कंप्लीट चार ओवर की बॉलिंग यहाँ पर पंद्रह रन एक विकेट। फिर यहाँ देख लो तेरह रन एक विकेट, तेईस रन जीरो विकेट, एक विकेट, दो रन जीरो विकेट। और आपके लिए ये हमारी टीम बेस्ट रहने वाली है दोस्तों। ये अपने आप टीम में हम लोग बिल्कुल ट्राई करके चलने वाले हैं। ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई करना है, ठीक है। उसके बाद अगर यहाँ से बात करेंगे एबिगेल जेनकर के बारे में, कुछ खास इनका है नहीं, ग्रैंड लीग में रोटेट करना। उसके बाद जसिंता सेवेज, इन पे थोड़ा सा हम लोग बात करेंगे बिकॉज इनको हम लोग टीम में ट्राई करके चलने वाले हैं। तेरह रन जीरो विकेट है, सत्रह रन जीरो विकेट है, उन्नीस रन दो विकेट है, चार ओवर के कंप्लीट आपको बॉलिंग डालते हुए दिखेंगे। लास्ट वाले मैच में भी इन्होंने अच्छा खासा मतलब स्कोर कर दिया था, अट्ठाईस रन प्लस एक विकेट, तो इनको ट्राई करके चलना है। क्रिस्टीन हसन के बारे में बात करूंगा दोस्तों, कुछ खास मुझे लगी नहीं है, ग्रैंड लीग में रोटेट करना। एल ह्यूज़ के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों तो विकेट कीपर सेक्शन से आपको दिखेंगी, इनका भी कुछ खास नहीं है, ग्रैंड लीग में आप बिल्कुल रोटेट करके चलना दोस्तों। तो दोस्तों यहाँ से एल ह्यूज़ को ग्रैंड लीग में आपको रोटेट करके चलना है। मेलिसा बैंक्स, अब इनके बारे में थोड़ा सा हम लोग देख लेते हैं। इनका आपको कंफर्म रखो कि चार ओवर के आपको कंप्लीट बॉलिंग डालते हुए दिखेंगी, प्लस आपको हर मैच में विकेट चटकाते हुए भी दिखेंगे। दो विकेट, एक विकेट, एक विकेट, दो विकेट, तीन विकेट, जीरो विकेट, बिल्कुल इनको ट्राई करके चलना है, बिल्कुल भी इनको ड्रॉप करके नहीं चलना है दोस्तों। जेसिका सिमंस के बारे में बात करूंगा तो ये आपको दो ओवर तीन ओवर ही बॉलिंग करते हुए दिखेंगे, ज़्यादा कुछ आपको करते हुए नहीं दिखेंगे, बट आप इनके ग्रैंड लीग में बिल्कुल ट्राई करके चलना, आपके लिए बेस्ट पिक रहने वाली है, कभी भी आपको अच्छी खासी परफॉर्मेंस करते हुए दिख जाएंगी। सारा उस्मान के बारे में अगर मैं देखूँ तो यहाँ से देखो दो ओवर का तीन ओवर का ये भी आपको बॉलिंग डालते हुए दिखती हैं, कभी कभी तो एक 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 ओवर ही डालते हुए दिख रही हैं दोस्तों, ठीक है। यहाँ देखोगे तो तीन ओवर, यहाँ देखोगे तो दो ओवर, यहाँ देखोगे तो चार, यहाँ तीन, यहाँ चार, और विकेट एक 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 दो, ठीक है। पहले बॉलिंग करती हैं तो फिर आपके लिए इंपॉर्टेंट बनेगी, बट अगर पहले बॉलिंग नहीं करती हैं तो इनको मैं ट्राई नहीं करने वाला हूँ। फ्रांसिया मैके के बारे में अगर मैं बात करूँ तो चौदह रन दो विकेट, इकतालीस रन तीन विकेट, तैंतालीस रन एक विकेट, पाँच रन एक विकेट, दो रन जीरो विकेट, पचपन रन एक विकेट। आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की अच्छी चॉइसेस में रहेंगे बिकॉज ये आपको बैटिंग से तो स्कोर करते हुए दिखेंगे ही दिखेंगी, प्लस आपको बॉलिंग से भी अच्छी खासी स्कोर करती हुई दिखने वाली हैं। तो बिल्कुल इनको ट्राई करके चलना है, कैप्टन वाइस कैप्टन की भी अच्छी चॉइसेस रहेंगी ग्रैंड लीग स्मॉल लीग के लिए। गैबी सुलेवन स्क्वाड में नहीं है, कैट सीमेंस नहीं है, इनके बारे में बात नहीं करेंगे। ली ताहू के बारे में अगर देखोगे तो दो ओवर का कंप्लीट इन्होंने बॉलिंग किया था, प्लस उनतीस रन भी इन्होंने लास्ट वाले मैचेज में स्कोर कर दिया था। इनसे आप बैटिंग से ही ज़्यादा एक्सपेक्ट कर सकते हो, बॉलिंग से ज़्यादा आप इनसे एक्सपेक्ट नहीं कर सकते हो दोस्तों। ट्राई करना चाहते हो एवरेज परफॉर्मेंस से ट्राई करना चाहते हो कर सकते हो, नहीं करना चाहते हो बिल्कुल नहीं करना। मैं अब इनके बारे में थोड़ा सा डाउट है। जॉर्डी डीन के बारे में बात करूँ दोस्तों, इनका मुझे थोड़ा सा डाउट रहता है, बट ये इनको ज़्यादा आप ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना, स्मॉल लीग के लिए मैं हाईली बोलने वाला हूँ नहीं। अब हम लोग थोड़ा सा बात कर लेते हैं गिव अवे के बारे में, ठीक है।
सबसे फर्स्ट क्वेश्चन मेरा ये रहने वाला है कि आपका इस जो ये मैच रहने वाला है ना दोस्तों, उसमें सबसे ज़्यादा पॉइंट, हाईएस्ट पॉइंट टेकर कौन रहने वाले हैं, ठीक है। ये मेरा क्वेश्चन है। कितना पॉइंट, मान लीजिए कि अगर यहाँ से रेबिका बंस देने वाली हैं आपको फर्स्ट सबसे ज़्यादा पॉइंट, तो यहाँ पर रेबिका बंस लिखना है। नीचे आपको कितना पॉइंट ये देने वाली हैं वो लिख देना है कि फिफ्टी, अगर मान के चलिए कि फिफ्टी पॉइंट दे रही हैं तो फिफ्टी टू सिक्सटी पॉइंट यहाँ पर आपको लिख देना है और लिख देना है वहाँ पर hash tag undefeatedfantasycricket, ठीक है। क्या लिख देना है दोस्तों, UndefeatedFantasycricket. और हमारे वीडियो को लाइक किए रहना है, चैनल को सब्सक्राइब किए लेना है, तभी आपको दोस्तों हमारा गिव अवे मिलने वाला है। तो चलो जल्दी से जो इनका टीम, जो इनके टीम के एक और जो टीम है उनके प्लेयर के स्टैट्स देख लेते हैं। कैंटाबरी मैजिशियन के बारे में हम लोग सारा कुछ देख लिया। अब हम लोग देखेंगे जो कि रहने वाला है दोस्तों AUCKLAND HEARTS WOMEN के प्लेयर के बारे में। इस टीम का भी स्क्वाड डिक्लेयर हो गया है। इस टीम से आपको ये सारे प्लेयर खेलते हुए दिखने वाली हैं। एल डाउन कैप्टन रहने वाली हैं, ये सारे प्लेयर आपको खेलते हुए दिखने वाले हैं। तो जल्दी से चलो इनके बारे में भी हम लोग डिस्कस कर लेते हैं। अन्ना पैटरसन सबसे इंपॉर्टेंट खिलाड़ी हैं, ये खेलते हुए नहीं दिखने वाली हैं। एल डाउन के बारे में अगर डिस्कस करूं दोस्तों तो टी ट्वेंटी का अगर इसका स्टैट्स देखोगे तो चौवालीस दस दो चौदह जीरो ठीक ठाक इनका स्टैट्स है। ट्राई करना चाहते हो तो कर सकते हो। टी ट्वेंटी में कुछ खास नहीं करती हैं, बट वनडे में आपके लिए बेस्ट पिक रहेंगी। टी ट्वेंटी में ट्राई करना चाहते हो तो करके चल सकते हो, बट ज़्यादा मैं हाईली रिकमेंडेशन नहीं दूंगा। बेला आर्मस्ट्रॉन्ग के बारे में अगर मैं बात करूं दोस्तों तो टी ट्वेंटी में देखो तीन रन जीरो विकेट, बीस रन, इकतीस रन, सोलह रन, बीस रन। सिर्फ बैटिंग से ही इनसे एक्सपेक्ट करके चलना आपको, और बाकी कोई चीज़ से पॉइंट ये नहीं देने वाली है, ठीक है। ये देख करके चलना है, ग्रैंड लीग में अच्छा खासा रोटेट करके चलना। कैटी परकिंस, इनको वनडे खिला लो, टी ट्वेंटी खिला लो, आपको अच्छी खासी स्कोर करती हुई दिखेंगी। तैंतीस उनतीस, यहाँ पे दो बार उनतीस रन यहाँ पर पारी खेला इन्होंने और ठीक ठाक स्कोर करते हुए दिखेंगे, बिल्कुल ट्राई कर लेना है। हॉली हर्लस्टन, इनको देखो बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से आपको अच्छी खासी स्कोर करती हुई दिखने वाली हैं, विकेट लेते हुए भी दिखेंगी। बारह रन जीरो विकेट, बाईस रन एक विकेट, दो wicket, zero run zero wicket, चौवन रन दो विकेट, बिल्कुल ट्राई करके चलना है। स्मॉल लीग में तो ट्राई करना ही है, ग्रैंड लीग में कैप्टन ट्राई करना है इनको, ठीक है। आपके लिए कभी भी विकेट चटकाती हुई दिख जाएंगी और कभी भी स्कोर करते हुए दिख जाएंगे बैटिंग से, तो आपके लिए अच्छे पिक में आ जाएंगी। आर्लन कैली, इनका देखोगे दोस्तों तो ओडीडी में कुछ खास इनका चल नहीं रहा था, बट टी ट्वेंटी में अगर देख लेते हैं तो जीरो रन जीरो विकेट, दो रन एक विकेट, पच्चीस रन जीरो विकेट, छः रन तीन विकेट, सिर्फ यहाँ पर इनको विकेट मिला है और एक यहाँ पर विकेट मिला है। बाकी आपको बैटिंग से ही स्कोर करती हुई दिखेंगे, ज़्यादा कुछ इनका परफॉर्मेंस मुझे नहीं लगता है दोस्तों। ऐसी गेस ग्रैंड लीग में रोटेट करना। मॉली पेंटफोल्ड उसी तरह के हैं, आ, इनको अगर ट्राई करना चाहते हो वनडे का स्टार्ट है, टी ट्वेंटी में भी कुछ खास नहीं है, ग्रैंड लीग में रोटेट करके चल सकते हो। उसके बाद बात करूंगा फ्रांस जोनास, जो कि आपके लिए बेस्ट चॉइस में आएंगी। यहाँ देखोगे टी ट्वेंटी में तो आपके लिए बेस्ट चॉइस में रहेंगी, हर मैच आपको विकेट चटकाती हुई दिखेंगी, एक विकेट एक विकेट एक विकेट, दो विकेट, जीरो विकेट, तो बिल्कुल ट्राई करके चल लेना है। जेसिका प्रसाद, अगर टी ट्वेंटी का स्टैट देखोगे तो कुछ खास विकेट इनको नहीं मिला है, तो इनको भी ग्रैंड लीग में ही रोटेट करके चलना। उसके बाद स्काई बॉयडन आपको नहीं खेलती हुई दिखने वाली हैं, सच्ची सहरी नहीं खेलेंगी, रागिना लिली नहीं खेलेंगी, बाकी नीचे से कोई खेलने वाला है नहीं, एमी हकर खेलने वाली हैं, तो इनको भी ग्रैंड लीग में ही रोटेट करके चलना। तो इनके तरफ से ज़्यादा कुछ प्लेयर मुझे कुछ खास लगी नहीं है। तो AUCKLAND HEARTS WOMEN की टीम जो है बहुत ज़्यादा वीक लग रही है मुझे कंपेयर टू कैंटाबरी मैजिशियन की टीम से, तो इनकी टीम से थोड़े से कम प्लेयर ट्राई करके चलेंगे और उनकी टीम से थोड़ा सा ज़्यादा प्लेयर ट्राई करके हम लोग चलने वाले हैं दोस्तों, ठीक है। तो चलो जल्दी से हम लोग ड्रीम का टीम क्रिएट कर लेते हैं वीडियो लंबा होने से पहले। तो चलो जल्दी से ट्राई कर लेते हैं दोस्तों। तो चलो दोस्तों अब हम लोग स्मॉल लीग की टीम क्रिएट करते हैं। स्मॉल लीग की टीम की क्रिएट करने से पहले मैं एक चीज़ बता देता हूँ आपको कि वीडियो को लाइक नहीं किया तो जल्दी से एक लाइक कर दो, चैनल पर नहीं हो तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबाकर ऑल करके जुड़ जाना, और telegram से तो आपको जुड़ना ही जुड़ना है, कमेंट में भी लिंक है, डिस्क्रिप्शन में भी लिंक है। विकेट कीपर सेक्शन से बात करेंगे तो आपको खेलता हुआ कौन कौन दिखने वाला है, यहाँ से सिर्फ आपको ये तीनों प्लेयर खेलते हुए दिखने वाली हैं, बाकी यहाँ से कोई खेलने वाला है नहीं दोस्तों, ठीक है। यहाँ से आपके लिए मैं ज़्यादा हाईली रिकमेंडेशन किसी को दूंगा नहीं, यहाँ से सीधा आप एल ह्यूज़ को ट्राई कर लेना, या फिर अगर चाहते हो एस जर्कन को, एबिगेल जर्कन को ट्राई करना तो इनको भी चल सकते हो, बट मैं अभी के लिए एल ह्यूज को ही बोलूँगा कि आप इनको ट्राई करके चलना, because Canterbury magician की टीम स्ट्रॉन्ग है compare to AUCKLAND HEARTS WOMEN की टीम से। बैटिंग डिपार्टमेंट में आता है तो मेरे लिए फर्स्ट पिक रहेंगी जसिंता समेज, सेकंड पिक में लेकर के चलूँगा कैटी परकिंस को। अब आपके ऊपर डिपेंड रहता है कि आप एल डाउन को ट्राई करना चाहते हो या नहीं करना चाहते हो। एल डाउन को ट्राई करना है तो करके चल सकते हो। नतालिया कॉक्स है, यहाँ से ये दोनों पिक में से किसी एक को ही ट्राई करके चलना है आपको। सच्ची सारी खेलने वाली है नहीं, क्रिस्टीनेशन खेलेंगे नहीं, स्काई बाइडन खेलेंगे भी तो ग्रैंड लीग में रोटेट करना। उसके बाद इमा केंच, नीचे से कोई खास पिक है नहीं, यहाँ से ये दोनों में से किसी एक को ट्राई करके चलना है। मैं अभी के लिए एल डाउन के साथ ज़्यादा जाना प्रीफर करूँगा, because कभी भी अगर ये चल जाएंगी तो आपको अच्छी खासी स्कोर करती हुई दिख जाएंगी, ठीक है दोस्तों, ठीक है। उसके बाद आते हैं हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन पे। मेरे लिए फर्स्ट पिक रहेंगी एमी सदरवेट, सेकंड फ्रांसिया मैकेई, और थर्ड पिक मेरे लिए रहेंगे ली तहाहू, और फोर्थ पिक में लेकर के चलूँगा अर्लन कैली। अर्लन कैली पे थोड़ा सा मुझे डाउट है, इनके बारे में लास्ट में डिस्कस करेंगे। उसके बाद देखो यहाँ से अगर देखोगे तो अन्ना पेटरसन खेलने वाली है नहीं, जसिका प्रसाद आपके लिए बेस्ट पिक रहेंगे ग्रैंड लीग के लिए, बिल्कुल ट्राई करके चलना है, बाकी यहाँ से कोई खेलने वाला है नहीं दोस्तों। उसके बाद आते हैं बॉलिंग डिपार्टमेंट में। मेरे लिए फर्स्ट पिक रहेंगे हॉली हडस्टन, जो कि मैंने कैंटाबरी मैजिशियन के यार पाँच प्लेयर ट्राई कर लिए। मैंने सोचा था चार प्लेयर को ही ट्राई करने के लिए, बट मैंने पाँच प्लेयर ट्राई कर रखा है, चलो कोई नहीं। फिर यहाँ से मैं मेलिसा बैंक्स को ट्राई कर लेता हूँ। उसके बाद मैं सारा असुमान के साथ ज़्यादा जाना प्रीफर करूँगा। अब यहाँ से अब आपको लेना है फ्रांस जोनस को या फिर लेना है बेला आर्मस्ट्रॉन्ग को, तो मैं फ्रांस जोनस को ही लेकर के चलूँगा दोस्तों। और ये हमारी टीम क्रिएट हो रही है। यहाँ से अगर चाहते हो एंड एल डाउन के प्लेस पे नतलिया कॉक्स को तो आप नहीं ले पाओगे, because सात प्लेयर आपने ट्राई कर रखे हैं दोस्तों कैंटाबरी मैजिशियन के। और मैं यहाँ AUCKLAND HEARTS के चार प्लेयर लेना चाहता था, तो मैंने कैंटाबरी तो मैंने ट्राई कर लिया है कैंटाबरी मैजिशियन की तरफ से सात प्लेयर को, ठीक है। तो मेरी ये टीम रहने वाली है। हो सकता है मैं यहाँ से जे सीमन से इनको भी मैं ट्राई करके चल सकता हूँ फाइनल टीम में, किनके प्लेस पे, फ्रैंस जोनस के टीम से, फ्रैंस जोनस के प्लेस पे, ठीक है। तो यहाँ से आप ट्राई करके चल सकते हो, बट मैं अभी के लिए फ्रैंस जोनस को ही ट्राई करके चलूँगा। फ्रैंस जोनस के प्लेस पे आप चाहो तो अर्लन कैली को भी ट्राई करके चल सकते हो। तो ये अभी के लिए हमारी टीम रह रही है दोस्तों। ये बिल्कुल भी हमारी फाइनल टीम नहीं है, मैं फाइनल टीम में पक्का कुछ ना कुछ चेंज करता हुआ दिखने वाला हूँ। कैप्टन वाइस कैप्टन की बात करते हैं तो यहाँ से ग्रैंड लीग के लिए पहले बात कर लेते हैं। फर्स्ट ग्रैंड लीग के कैप्टन के चॉइसेस रहने वाली है एमी सदरवेट, सेकंड फ्रेंसिया मैके, थर्ड पिक में अगर किसी को बोलूँगा दोस्तों तो वो रहेगी Holly Huddleston, fourth pick Jacinta Savage, fifth pick में आप यहाँ से किसी को बॉलर में ट्राई कर लो, मेलिसा बैंक जैसे हो गए, ठीक है। तो ये पांच प्लेयर से आप ग्रैंड लीग में, स्मॉल लीग में captain vice captain grand league में ट्राई करके चल सकते हो, जिसे आप बीस टीम क्रिएट कर सकते हो। अगर मैं बात करूँ स्मॉल लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन, तो स्मॉल लीग में मेरे कैप्टन एमी सदरवेट रहने वाली हैं और वाइस कैप्टन मेरी फ्रांसिया मेके रहने वाली हैं, अगर फर्स्ट बैटिंग करती हैं ये तो इनकी टीम। अगर सेकंड बैटिंग करती है तो कैप्टन मेरी फ्रांसिया मेके हो जाएंगी और वाइस कैप्टन मेरी एमी सदरवेट हो जाएंगे दोस्तों, ठीक है। तो चलो इन्वेस्टमेंट के बारे में डिस्कस कर लेते हो कि किसी मैच में हंड्रेड रुपीज़ लगा रहे हो तो इसमें नाइन्टी परसेंट पैसा लगा सकते हो, नब्बे रुपया, और तीन मेंबर वाले ही कॉन्टेस्ट ज्वाइन करना है दोस्तों, ठीक है। तो चलो नेक्स्ट वीडियो मिलते हैं नए ट्रिक और वीडियो के साथ, तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखें दोस्तों। जय हिंद।